इस वक्त की जो बड़ी ख़वर है बिहार के सियासत से जुड़ी होई महा गड़मंदन की सरकार बनने के बाद पहली बार पुर्मुखे मंत्रीव आरजेडी सुप्रिमो लालु प्रसाद यादो पटना पहुँच गए हैं बड़ी संख्या में आरजेडी नेताओं और कारेकरताओं की भीर लालु यादो के स्वागत के लिए पटना एरपोर्ट पर मौझूद दिख रही है तस्विर देखिया है आरजेडी सुप्रिमो लालु यादो पटना पहुँच गए हैं उसकी बड़ी तस्विर आपको दिखा रहे हैं आप देख सकते हैं तस्विरों में आप लालु बेहार में महागणबंदन की सरकार बनने के बाद ये पहला मौका है जब वो पतना पहुंचे और इसकी तस्विर आपको सीधे एक्लूसिव दिखा रहे हैं कारिकरताओं और नेताओं की बड़ी भीड इनसब के बीच की ये तस्विर आपको दिखा रहे हैं बड़ी संख्या जा रहे होंगे, साफ तरफे वो बीमार तो दिखी रहे हैं। जो तस्विर आपको दिखा रहे हैं, आग खुद लालू बढ़ तसा लिया हाद हो, वुट नहीं पा रहे हैं, वो आगे की बढ़ रहे हैं। यह प्रहुद आपको दिखा रहे हैं, लालू अपने खारी में जिस तरीके से नितीश कुमार ने बीजेपी को जटका दे कर महा गड़मंदर में जाने का फैसला लिया वे इसन सब के पीछे कहीं न कहीं लालू यादो की एक बड़ी भूमिका थी लिहाजा आज जब लालू पटना पहुंचे हैं तो कारेकरताओं की ये बड़ी भीर बता रही है किस तरीके से उनके स्वागत में पूरी तरीके से आरजेडी के नेता आरजेडी के कारेकरता पटना एयरपोर्ट पर डटे हुए थे ये तस्विरे देखिए आपको मेडिया के कैमरों के बीच है खूब नारेबाजी हुँते हुए लालू यादों के समर्थकों की भीड की तस्विरे आपको दिखा रहे हैं पूरी तरीके से सुरक्षा बलके जवान है जो लालू यादों के सुरक्षा में तैनात पुलिस कर्मी है वो भीड के बीच से लालू यादों को निकाल रहे हैं और पटना के येरपोर्ट की आपको ये तस्विरे आपको दिखा पहला दफा पहला मौका है जब लंबे वक्त के बाद लंबे अर्से के बाद बिहार में लालुयादों के पार्टी की सरकार आई है लालुयादों के छोटे बेटे तेजस्वी बिहार के मुख्य मंत्री बने हैं बड़े बेटे नीती स्कैमिट में मंत्री बने हैं छोड़े आ ए टंटा अाल वो याल बंट